ये आकाश्वाणी का गोरखपुर के इंद्र है प्रस्तुत है वनस्पति विज्यानी प्रोफेसर जितेंदर पांडे से डॉक्टर निर्जा माधो की बातचीत विशह है प्रकृत की सनक्षन के लिए आवश्यक है आर्द भूमी श्रोताओं आज हमारे साथ हैं प्रस्तुत वनस्पति विज्यानी प्रोफेसर जितेंदर पांडे जी प्रोफेसर जितेंदर पांडे जी से आज हम वेट लैंड या जिसे आर्द भूमी कहते हैं उसके बारे में कुछ जानकारी आपको दिलाएंगे क्योंकि गुरकपुर को देखने से लगता है कि जैसे इसके आसपास की जो भूमी है वो थोड़ी आर्द भूमी जैसी लगती है तो मेरे मन में एक स्वाभाविक जिग्यासा उत्पन हुई कि क्यों इस आर्द भूमी के बारे में जानकारी हमारे शोताओं को दी जाए तो सबसे पहले तो हम आपसी जानना चाहेंगे कि यह विट लैंड या जिसको आर्द भूमी कहते हैं इसके कई नाम है तो वास्तों में इसका अर्थ क्या है निर्जा जी बहुत बहुत धन्यवाद और आभार आपने इस परिपर्चा के लिए मुझे आमंत्रित किया आज का विशय एक तरह से सामाजिक तौर पर हो या पारिशितिकी तौर पर हो दोनों दिर्शिकोंशे महत्तुपूर है जी वेट लैंड में कई तरह के नाम लिए जाते हैं जैसे आर्द भूमी बहुत कामन नाम है परिचर्चा में बहुत शारी जगहों पर दलदली भूमी भी इसका नाम लिया जाता है अच्छा दलदली भूमी बहुत प्यूक्त नाम तो नहीं है आर्द भूमी ज्यादा तर लोग उसका इस्तिमाल करते हैं नाम और कह कहीं पर जल मैं भूमी कहते हैं जल मैं जल जो पर्यात्त्त मात्रा हो और कहीं पर इसको सर भूमी कहते हैं सर भूमी सर यानि तालाब क्या चीज़ सर का मतलब संत्रिप्त अच्छा संत्रिप्त एक तरस यह आप समझ लें कि हम अगर इंगलीज में कहें तो सचुरेटेड सब्द का इस्तिमाल करते हैं अगर वेट लेंड या आर्भ भूमी को एक उसमें चोटे से दो वर्ड में कहना चाहें तो ऐसी भूमी जो पानी से संत्रिप्त हो जी जी बहुत कामन कामन मैं कि लिए सबसे साधारान परिबासा जो हमेश्या संग्यान में रखी जा सकते हैं जी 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 ये जैसे आपने गोर और पूर की बाद किया तो हम लोग फ़ोड़ा बाद में आयेंगे तो स्थमय प्रवेतिवी हैं वो निस्ट भाता है आप निचले का ताथ पर हम लोग और एक साहिए केसे हाई लेन्ड और लो व मेंठ आइन յी हाई लेन्ड मैंठ दो तरह परसाद का पानी हो वहां रूके न अच्छा अच्छा और लो लैंड का मतलब है कि यहां पानी थोड़े समय तक प्रूका रहता है अब यह सामाइक भी हो सकता है यह से कुछ महीनों तक रूका रहे हैं और यह हमेशा रूका रहें वर्षों तक रूका रहें ऐसा हो सकता है तो दोनों परिशित्यों में हम उसको वेट लेंड या आर्ध भूमी ही कहते हैं कुछ महीनों के लिए भी पानी रुका है किसी छेत्र में तो भी वेट लेंड होगा तो वह अस्थाई और अस्थाई दो स्रेंडियों में आ जाता है तो एक अस्थाई वेट लेंड हो जाती है और अस्थाई वेट लेंड हो जाती है लेकिन सामान तोर पर अगर पानी रु पानी से संत्रिक्त हो उसको हम आर्ग भूमी या वेट लैंड या जलमय या सर्भूमी के नाम से जाते हैं जानते हैं चाहिए पर वेट लैंड को रामसर कहते हैं रामसर क्यों कहते होंगे अब देखें मैडम ऐसा है कि रामसर एक सहर है इराण में है पूरे विश्व में मनाया जाता है जो एक कंवेंशन हुआ था जो अंतराश्ती कन्वेंचन था उसका जो प्राइमरी आप्यप्ति मुख्व जो देश था ऑफ था कंजर्वेशन और स्समेबूल यूज वेट यूज इसका मतलब है कि हम आल्ध भूमी का स्कालक्षण कैसे करें और उसका हम स्समेबूल यूज कैसे करें क्योंकि आल्ध सतही इसका संबंद हो सकता है दूसरे किसी आर्ध भूमी से या दूसरे किसी छेत्र से पानी ऊपर से बहता हुआ दूसरी जगा चला गया जी ती एक ये सतही संपर्क हो सकता है उसका इसका फायदा मिलता है वहां के रहने वाले जंतियों को बनस्वत्यों को और इंसान को भी तूसरी तरीके से या तो वो मतलब जैसे भूजल से संबंधित हो लंबे समय तक वहाँ पानी जो है संतित रहता है तो ऐसी परिशिती में पानी धीरे-धीरे फिल्टर करके भूजल में मिलता है तो सुद्ध भूजल को बढ़ाता है तूसरी परिशिती में यह होता है कि वो पानी वाथ्पित होकर पर्यावरण में जाता है तो पर्यावरण की नमिया वावकर के फिल्टर के नमी जिम्मेदार है इसलिए दो फरवरी को वेट लेंड डे के रूप में मनाते हैं इसमें एक इंटरनेशनल प्रीटी समयोता जो है वो साइन किया गया जिसमें यह कहा गया कि जिसनी भी वेट लेंड अंतर राश्ट्री मातुपी हैं वो चाहे विसमें कहीं भी हो जी जी उनको हमें पहचानना है और वेश्वी के अस्तर पर उनके सरक्षण की और उनके सस्नेबुल इस्तिमाल का सतति इस्तिमाल का कैसे उपयोग हो उस पर हमें बैज्ञानिक दिश्रिकोंड से काम करना है जी तो क्या इसके लिए कोई टीम हो बैश्वी के सब्सक्राइब नेशनल और इंटरनेशनल लेबल पर सब बनी है जो जो जितने भी वेटलैंड इस तरह के स्रेड़ी में आए उनको हम लोगों ने रामशर वेटलैंड या रामशर अस्तर मान लिया अच्छा अपने भारत में भी जो वेटलैंड दिखाई दि जिल की रामसर मान लिया और इसमें जैसे आपका चिल्टा लेख है पुरीसा में जैसे केवला देव है आपका राजस्थान का बहुत मश्यूर है नेशनल पार्ग की है बर्ड सेंक्ट्री भी है और जम्बू कस्मीर की बुलत जील है पेरल में बंबार जील है इस तरह कि ज हैं यह जला से हैं लेकर आइं हम प्रीहन सन रहता है कि जील का इसको वेट़ लेंड कैसे कहें लिए अप्रिहंसर रामशर कण्वेंशन के बाद बहुत जादा थाक हो गया जीजी अंतरास्क्री महत्यों के परिस्पित की यह तंतर के आंस हैं कि आप यह यूँ कहें कि जैस लगवाते हैं है जो को संधालन है संदक्षां के लिए बहुत आवच्चे जो एक सब्रक्रित सब्सक्राइब करना तो यह प्रकृति रूपी शरीर है उसमें ये वेट लेंड किस रूप में है ये वेट लेंड इस तरह से आप समाज लें किड़नी का भी काम करता है, मतलब फिल्टर करता है, अच्छा अच्छा जी, बहुत सारे जहरीली चीजों को फिल्टर जैसे, आप माली ये गंगा रिवर है, तो गंगा रिवर में पानी आने के पहले, ये लाखों किलोमेटर पहले पानी वहां जाता है, तो ये पहला पानी जो है, वो गुणवक्ता में भी अच्छा होता है, और अगर किकी प्रदूसिट से गुजर रहा है, तो जहरीली पदार्थों में भी बहुत ज्यादा सांधरित होता है, तो इस पानी को सीधे गंगा जल, गंगा जी में जान वो वह हैं ऑशोशित हो जाते हैं तो हमारे मुख घृवर तक वो तीजे नहीं पहुंँच पाते हैं अच्छा तो जैसे माली जिए आपने जो कहा कि जैसे माली जिए गंगा है या कोई भी हमारा देश को वेट लेंड कहा जाएगा क्या नहीं देखें उसमें थोड़ा सा अंतर है जैसे हम नदियों को जैसे हमारी मेजर अब नदियों में भी हम कभी मेजर रिवर कहते हैं कभी माइनर रिवर कहते हैं कभी स्ट्रीम कहते हैं तो जो मेजर रिवर हैं हम उनको वेट लेंड तो साम तो उपर की तरफ जब आप जाएंगी अपर गंगा मालीजे वहां पहुंचेंगी तो पतला शरूप होगा और जो फिट जो हाई लेंड से पानी आता वो एक तरफ से जैसे किसी एक ब्रिक्ष में बहुत सारी साखाएं हो जी जी और उपर से हम पानी गिराएं और ऐसा गिरा हैं तहनिया हैं उसके होता हुआ पानी वेटलेंग कर सकते हैं उसको अंतर राश्टी अस्तर पर रामसर साइट के नाम पर जाना जाता है अच्छा यह जो रामसर नाम है बहुत आकर्शित कर रहा है इसमें राम भी हैं कर रहा भ्याव जैसे हम अपने शरीर की अंगों को स्हाथित ना करें तमारा सरीर तो नहीं होगा इस सब्सक्रां प्रप्रोंजित जिसे अगरर प्रटृत को एक शरीर माने तो उसका बहुत महत पूर्ण हिस्चा है यह जी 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 लो जो तो पर दूक्रोंदित आपकर जी जा जानना जरूरी है कि जो वैश्वेक इस्तर की तुलना में भारत में वेट लेंड की इस्थिति क्या है कि देखें वैश्वेक अस्तर की तुलना में अगर हम पूरे लेबल पे कंपेर करते हैं तो हमारा देश जो है वह साथवे नंबर पर आता है जियोग्राफिक एरिया के हि जो पीछे और पीछे होते जा रहें क्यों वेट लेंड बनाने में हमारी आपकी भूमी का तो है नहीं, नहीं, उसमें उसमें देखें में बताना ये छाथा हमें, जो इतर सौर पर जो वेट लेंड थी जो आर्ग भूमी थी, वो कम हो रहे रहे हैं, अच्छा क्यों अब, मेकर्स हैं सबने लगभग 2450 के आसपास वेट लेंड को आइडेंटिफाई किया अच्छा जिसमें यह कहा गया कि इनका सरक्षन बहुत प्राथनिक्ता से करना ज़रूरी यह अंतराश्टी इस तर पर इतने हुए चिनहित यह हुए लगभग यह जार अफली आमाले थोड़ा बहुत रोज कोई कोई बढ़ता जाता है अब भारत में अगर आप देखेंगे तो 47 केवल 47 हैं और उस्तर प्रदेश में 8 हैं ज्यादार जो गंगा बेशिन है जो आपका गंगा रिवर की जो बेशिन है उसमें 8 हैं जिसमें हम अपर गंगा क कहीं कहीं रिपोर में 43 लिखा जाता है कहीं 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 47 अब इसमें जिक्तत यह है निर्जा जी कि हमारा जैसे देखिए हम इस पर टिपड़ी नहीं कर रहे हैं लेकिन हमें विटाज की जो प्रारूप हैं जी उसमें हमें थोड़ी शावदानी करना परेंगा बिलकु सही ब हमें जैसे हमारी शहरी एरिया बढ़ रहे हैं और हमारे जो थरके बढ़ रही है बहुत तेजी तो हमें हमारा जो सिस्टम है जो हमारी शरकार है जी ती उससे मैं आपके श्माध्यन से यह निवेधन करूगा अग्रा करूबा कि ऐसी जो चेत हो वह भले रामसर साइट में साइट हो गया तब तो आइडेंटिफाइड एरिया हो गया उसको कोई नहीं चुएगा जी लेकिन ऐसे जो साइट है मालीजे कोई ऐसा ताल है जो चार महीने तक पानी उसमें भरा रहता है वो भी वेट लैंड की कैटेगरी में और थाई वेट लैंड का लाएगा उसको भ जानी करना पड़ेगा जी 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 जो है ये काफी मात्रा में छोटे लेवल के जो वेट लैंसी जो पहले आइडिन्टिफाइड नहीं हुए उनके नंबर इसके चलते काफी कम हो गया तो दोड़ा हम लोग बैश्वी कस्तर पर हम पीसे हैं और हमें इसके लिए स जियोग्राफिकली इनका छेत्रफल कम है लेकिन इनको हमें मेंटेन करना होगा महत्वपूर्ण है ये प्रकृति के लिए और हमारे सब के मनुष्य के जीवन के संदक्षण के लिए जी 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 प्रफेसर जीतेंद पांडे जी ये हम जानना चाह रहे है कि जो अभी या वेटलेंड के भीतर रख पाएंगे देखें ऐसा है कि गोरतपूर जो है वो इस तरह सी तराई खेट के हिस्ता में आता है और गोरतपूर में अगर ऐस सच देखें तो रामसर काईड के रूप में कोई नहीं अच्छा वेटलेंड तो हैं जैसे आपका रामगरताल भी तरल्ड के मिलता जो शुरहताल है तराही छेतर में को सबधें अदेखें पर एक्राइग आता हैं यह सबसें तो वहां बनत्ति यां प्रशूर मात्रा में, क्योंकि बिना जल मात्रा बनत्ति यां नहीं ही. यह जो आपका पूरा गोरगपूर बलिया वाला जो पूरा उधर का हिस्टा है यह उसमें आता है और उसके चलते जैसे उधर आप आशाम की तरफ आप बढ़ेंगी तो उधर भी तमाम शारिक बहुत शारी निकले छेत राते हैं जी जी लेकिन आपका आशाम में ताजी कहीं कहीं या तो हमारी अंतर जो राशी कमितिया हैं उनके अधिन्टिकेशन में अभी हमें कुछ जोडना होगा या हमारी गौर्मेंट फीदबेक नहीं देपाई होगी जी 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 कुछ ऐसे हैं जैसे हमारी तो यह मानता है ति रामजाल काल भी एक रामशर काइब के होना चाहिए जी बिलकुल सही है क्यों को उसके सरक्षन पर तुरत हमारी बारत सरकार्टाश्चा वह प्राथमित का तुरत वहां हो जाए और उनके उपयोग की सकते यहां मनुष्य ज्यादा बशा होता है वहां से दूर रते हैं तो ऐसे चेत्र की प्रात्मिक्ता वन्य जीव को क्यों होती है क्यों कि वहां बनस्वतियां होगी तो बनस्वतियों को खाने वाले व उनके खाने वाले जों है कार्मी वों मिलें एक दूसरे से सब संबन्धीत हिस्स ट्रिंखला चलई को घृए सेает तो वह में जैसे आप कमाली ये की काजी रंगा है अगर उसमें उतना निचला छेतर ना होता तो वहां के बनने जीव को वहां मेंटेन कर पाना मुश्किल होता है तो आपके तरही छेतर में तमाम छोते छोते वेटलाइंट्स है लेकि रामसर साइब के रूप में नहीं है कि मुझे लगता है होना चाहिए बिल्कुल सही कह रहे हैं प्रफेसर जीते इन पांडे जी और चलते चलते वेटलेंड के महत्तों के बारे में आप हमारे शोताओं से क्या कहना चाहेंगे सबसे पहला महत्तों आता है कि जो भूजल है अगर हम वेटलेंड खतम कर देते हैं तो भूजल खतम हो जाएगा क्योंकि भूजल के मात्रा को मेंटेन करने में वेटलेंट्स और बड़ी नदिया यहीं दोनों काम करते हैं और बड़ी नदियों में भी पानी उन्हीं के आता है तो पहला तीन हो गया भूजल को मेंटेन करता है और दूश्रा यह होता है कि अगर वेटलेंड नहीं है तो जो ऊपर के हिच्छे से जो पानी आते हैं जो हम हाई लैंड करते हैं तो यका एक नदियों में आ जाएंगे और नदियों में फिर बाड़ की शिकी आ आप शुनी होंगी जैसे प्रवाशी पक्षियां हैं केवल एक उदाहरण आपको जूंगा केवला देव जो नेशनल पार्क और बढ़ शैंकुरी है भरतपूर की राजस्तान में यहां साइबेरियन क्रेम नाम की बहुत शारी पक्षियां आती थी हैं जी जी अब वो धीर कि उसमें ऐन्स पत जिससा च Darum है हाँ आते हें त्र ज्या ततर बैख अब ज्यादा इसकोई बता सकता है कि उनका वहां अंडा देने का है या क्या करने का ये तो मैं कमेंट नहीं करूंगा लेकिन जो मेरा अबजर्वेशन था कि ये पैस्पिलम जो ये बनश्पत है ये धीरे धीरे वहां से कम होती है अच्छा और 2005 में चुकि मैं फिर इधर शिट हो गया तो इसलिए उस पर काम आ जैव भीजिता को बढ़ाने में और उनको सरक्षित करने में जैसे बहुत सारे बन जीव वहां पर आराम करते हैं बहुत सारे बन जीवों के नवजात वहां पनते हैं बहुत सारे बन जीव वहां पानी पीते हैं जी जी या खाना खाने के लिए आते हैं इस पराद से जैव यह तो बहुत बड़ी बात है जी बड़ा महत्रपूर्ण की जो बैज्यानिकों को पेवल पता है वो है जो पोशक तक है उनका चक्रा अच्छा जैसे एक पोशक तक तक मैं आपको बताऊंगा नाट्रोजन जिसको हम करते हैं नत्रजन जो है हमारे अट्मास्फियर में बहु तो नहीं कर सकता है ओलेजूर फ़ाम में होता ही नहीं अच्छा जी जी य ciao हमारी घ्यूमाइर ईजय योग कर सकता है है सब्सक्राइव कर सकते हैं तो अब बैटिरिया ने फिक्स किया प्लांट में इस्टिमाल किया तो नाट्योजन का फिर पर्या बरण में जाना आवश् नहीं तो चक्र पूरा नहीं हुआ तो उस परिया वरण में जाने के लिए इसको लउताता है वह जब वह लउताता है जुछ जगह पर ग्रोव करे जहां आप्सीजन की मात्रा कम हो जाए तो यह सारे वेटलैंट्स जो हैं अधराशisseur लागी में जगह अधरागी करते हैं और करने में बहुत बड़ा योगदान देते हैं यह कितनी सूक्ष्म बैज्ञानिक द्रिष्टी है जो खोज पाती है इन बातों को शायद एक स्थूल द्रिष्टी से हम लोग समझ नहीं सकते लेकिन यह समान अब्यक्ति नहीं समझ पाता है इस बास के बहुत आवस्यक्त प्रक इसलिए शायद हमारे यहां जो हर गाउं में तालाव और कुएं खुदवाए जाते थे शायद प्रकृति के संद्रक्षन में एक कदम वो भी था उसमें बहुत दूरदर्शिता थी यह उन लोगों को बैज्ञानिक दीजे नहीं मालूम है लेकिन बहुत लोगों को शाक्त सामाजी फायदे भी थे और परिष्टित के लिए वो उपयोगी हो यह भी उद्देश से हम लोगों के जाव में भी बहुत सारे चालाब से जो आज की पीछी में देखा जाए तो नंबर में बहुत कम हो गया है यह तो हमारी आपकों के सामने की बास है बिल्कुल दीरे दी दीरे लोग तालाबों और कुंडों को पाटते चले जा रहे हैं उस पर आवासी मकान बन रहे हैं घर बन रहे हैं यहां हम अपने सरकार से अगरा करेंगी कि यहां हमें थोड़ा सा जागरूप होने की जरूरत है जी जी यानि वेटलेंड को संदक्षित करना हमारी आपकी और सरकार की सबकी जिमेदारी है यह जी यह प्रकृति के लिए बहुत आवश्यक हैं तो प्रोफेसर जीतेंद्र पांडे जी आपने एक बहुत सार्थक और सारगर्भी जानकारी हमारे शोताओं को दी कि यह जो वेटलेंड्स हैं या आर्दर भूमी हैं कितना महत्वण है प्रकृति के संदक्षन के लिए और मनुष्यके संदक्षन के लिए भी आपको हमारी शोताओं की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मेरिया जी बहुत बहुत धन्यवाद